तो मुझे लगता है ये जो सर्वे वर्वे है ना, ये सर्वे तो इलेक्ट्रल बॉन्ड जैसा एक घोटाला है। रोहित जी, आप एक माला और लेके बैठ जाएं सब एंकर लोग कि 400 पार 400 पार 400 पार।
जी जी बताइए।
एक उत्तर प्रदेश के विपक्षी के नेता का फोटो नहीं दिखा सकते।
तो एक काम करिए सर, नहीं तय करेंगे किसकी फोटो लगेगी सर, स्टोरी का एंगल तय करता है फोटो किसकी लगेगी।
नहीं, मोदी जी क्या है वहां से? अरे भाई, जब उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं तो क्या एक विपक्षी नेता का फोटो की जगह नहीं देंगे? एंकर हंस रहे हैं, एंकर ऊपर पर क्या विपक्ष की इतनी इसका एक फोटो नहीं लगाएंगे आप लोग?
सर बात ही हंसने वाली है, इसीलिए हंस रहे हैं। सर मुझे लग रहा है कि नतीजे जिस दिन आएंगे आलोक जी, उस दिन हम आपके घर ही आ जाएंगे।
मुझे लगता है नेता का फोटो नहीं लगाएंगे? फिर चला रहे हैं आप लोग। एक विपक्ष को खत्म कर दो इस देश के अंदर, सब मिलकर विपक्ष को।
366 सीट अगर एनडीए जीत रहा है तो हमें यही दिखाना पड़ेगा। हम कैसे दिखा दें कि 366 सीट फोटो नहीं, आप लाइव दिख रहा है, पूरा देश आपको लाइव देख रहा है।
आपने 400 पार बोला है।
जय श्री राम दोस्तों, तो स्वागत है आपके अपने चैनल jailm duniya में। तो आज की एक और डिबेट देखने वाला है बहुत ही शानदार, क्योंकि आज की डिबेट में जब बीजेपी से कोई सवाल पूछे कि आपकी 400 पार दिख नहीं रही है तो वो धैर्यपूर्वक जवाब देते हैं। लेकिन वहीं पर जब आलोक शर्मा से कोई सवाल पूछे या कांग्रेस के किसी भी प्रवक्ता से हाल फिलहाल सवाल पूछे कि भाई आप कहीं से यूपी में नहीं दिख रहे और आप भी कहीं से गठबंधन जीता हुआ नहीं दिख रहा है, इतना बोलने पर ही सीधे कांग्रेस के प्रवक्ता सभी लोग एंकरों पर भड़कने लगते हैं। तो आज की वीडियो में यही देखने वाले कि किस प्रकार सर्वर पर आलोक शर्मा आज एंकर को गोदी मीडिया कहने लगते हैं। तो वीडियो बड़ी मज़ेदार होने वाली, तो आप प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमें एक लाइक सब्सक्राइब comment ज़रूर कीजिए।
चलिए शुरू करते हैं।
आलोक शर्मा जी ये बताइए, जिन दो कैटेगरी की हमने बात की, एक तो 100 सीटें, उसके अलावा 200 सीटें जहां पर भारतीय जनता पार्टी बढ़त बनाए हुए है। कांग्रेस की अगर बात करें तो यानी ये एक ट्रेंड है, तमाम मेहमान भी यहां पर मौजूद है कि जहां पर बीजेपी और कांग्रेस की सीधी टक्कर हो रही है वहां पर भारतीय जनता पार्टी लगातार बढ़ रही है। 14 हो, 19 और अब 24 की बात सामने, क्या कहेंगे सर आप?
देखिए, मुझे लगता है कि सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूँगा कि आपका जो सर्वे है ये कब का है, क्या इलेक्ट्रल बॉन्ड से पहले का है या बाद का है? दूसरा कि क्या 19 से तुलना 24 की करना क्या सही होगा? क्या 19 के बाद से जो तमाम मुद्दे रहे हैं, जिनमें मिजोरम है, कोरोना है, किसान आंदोलन है, अग्निवीर है, ईडी सीबीआई का दुरुपयोग है, क्या ये सवाल, क्या क्वेश्चनियर पूछा गया था, क्या उनमें ये तमाम सवाल लिए गए थे? तो मुझे लगता है ये जो सर्वे वर्वे है ना, ये सर्वे तो इलेक्ट्रल बॉन्ड जैसा एक घोटाला है। जब जब मोदी जी का ग्राफ गिरता है, सर्वे आने शुरू हो जाते हैं टीवी चैनल्स पर, और जब जब सर्वे आते हैं तो कहीं ना कहीं समझ के चलिए कि मोदी जी का ग्राफ गिर रहा है।
अच्छा।
आज महाराष्ट्र में क्या वैसी सिचुएशन है? पिछली बार लड़े थे शिवसेना के साथ, आज 3-3 4-4 पार्टियां तोड़ के जिस तरह का नकारात्मकता का माहौल है, 48 सीटें हैं, उन 48 में आप क्या क्वेश्चनियर लेकर जाएंगे और क्या उसका रिजल्ट होगा, ये अपने आप में बड़ी चीज़ है।
जी।
बिहार में जिस तरह से तमाम हालात बदले हैं कुछ दिनों से, वेस्ट बंगाल में आज हालत क्या वैसी है जो पिछली बार थी? क्योंकि पिछली बार पूरे पैन इंडिया इनको पुलवामा का बहुत बड़ा बेनिफिट मिला था, लेकिन आज इलेक्ट्रल बॉन्ड से पूछ रहे हैं लोग कि भाई क्या कहानी है।
अरे रुको जरा।
अनिला जी क्या कहेंगे आप? आपने आलोक शर्मा जी को तो सुन लिया, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि 100 सीटों का एक बड़ा चंक है जिसमें दक्षिण भारत के भी राज्य हैं और दूसरे राज्य भी हैं, जहां जम्मू कश्मीर की बात भी की, वहां पर तो खाता खुलता हुआ नहीं दिख रहा, तो ये 370 पार 400 पार कहां से होगा ये?
मेरी सबको राम राम। और मैं आलोक जी को सुन रही थी तो मैं तो यही कह सकती हूँ कि मन बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है गलत, और ये सोच कर बैठे हुए हैं कि हमारा जो है दक्षिण भारत में खाता नहीं खुलने वाला है, कहाँ से लेकर आएंगे, कर्नाटका में पहले आपकी इतनी आ गई थी, अब कैसे आएंगी। मैं इनको बताना चाहूंगी, देखते रहिए। तेलंगाना का भी चुनाव हुआ था और हम लोगों को ये कहा गया था कि आप लोग हैं कहाँ, हैं कहाँ, दक्षिण भारत वाले आप लोग को पूछते कहाँ हैं। और जिस प्रकार से पूरा दक्षिण भारत इतना प्यार दिखा रहा है नरेंद्र मोदी जी के प्रति, वो अपने आप में देखने वाला है।
जी
अब आप देखिएगा, केरल में भी आपको हमारी छाप दिखाई देगी, आंध्रा में भी दिखेगी, तेलंगाना में भी दिखेगी, तमिलनाडु में भी दिखेगी और कर्नाटका में भी दिखेगी, और ये लोग चौंक जाएंगे। परंतु हमारे लिए अच्छा है ना, ये ओवर कॉन्फिडेंट है और हम अपना काम कर रहे हैं। ना तो हम अंडर कॉन्फिडेंट है, ना हम ओवर कॉन्फिडेंट है।
उत्तर प्रदेश में क्या कहेंगे आप संभावनाओं पर? 74 सीट सर्वे के मुताबिक, हालांकि सर्वेज को आप नहीं मानते, 19 और 14 के नतीजों से तुलना को भी आप ठीक नहीं मानते, लेकिन उसके बावजूद मेरा सीधा सवाल है कि आपको क्या संभावनाएं दिख रही हैं उत्तर प्रदेश की अगर बात करें?
देखिए, सबसे पहले तो मैं यही गुलदस्ता शब्द से शुरू कर लेता हूं। कोई गुलदस्ता इस देश में नहीं रहेगा। ईडी सीबीआई सबके घर पहुंचेगी और सारे गुलदस्तों के फूल बिखेर दिए जाएंगे। जब हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री शमशान और कब्रिस्तान के नाम पर वोट मांगेंगे तो आप देश में गुलदस्तों की कहीं पर भी उम्मीद छोड़ दीजिए। दूसरी बात, आपने सर्वेस की बात की, यही सी वोटर सर्वे था। पिछली बार हरियाणा में 83 सीट दिखाई थी, 40 आई थी और हम 12 सीटें हारे थे केवल 1500 वोट से कम। दुर्भाग्य यह है कि एक घंटे से मोदी जी का फोटो आप चला रहे हैं टीवी पर, एक विपक्षी नेता का फोटो नहीं लगा सकते हैं।
जी
रोहित जी, आप एक माला और लेके बैठ जाएं सब एंकर लोग कि 400 पार 400 पार 400 पार 400 पार, आपने 25 बार रिपीट कर दिया है।
जी जी बताइए
अनिला जी एक बार नहीं बोल पाई हैं। थोड़ा सा तो लज्जा रखिए आप लोग, क्या कर रहे हैं आप?
आलोक शर्मा जी। बिल्कुल हाँ,
पिछले एक घंटे से मोदी जी का काफिला दिखाएंगे, इलेक्ट्रोल बॉन्ड पर एक शब्द नहीं दिखाएंगे। एक मिनट वापस आता हूं मैं, अभी भी मोदी जी का ही फोटो है।
नहीं नहीं आप पहले बोल लीजिए, वापस मत आइए, पहले यही बात देखिए, सुनिए, इस देश में आप देखिए, मैं इस पर बहस नहीं कर रहा हूं, मुझे ब्रेक के लिए रुकना सर, हमारी भी बात सुन लीजिए।
पूरे शो में विपक्ष के एक नेता का फोटो नहीं दिखा सकते हैं आप लोग। वापस आता हूं मैं, सुनिए मेरी बात सुनिए आप जरा। अरे भाई सुनिए ना जरा,
अरे सुन लीजिए, सुन लीजिए सर, अगर हम एंकर्स में सुनने की क्षमता है, कांग्रेस के नेताओं को भी सुनने की क्षमता रखनी चाहिए।
नहीं आप मेरी सुनिए ना, आप सुन नहीं पाएंगे मेरी बात क्योंकि आपको मोदी नामा पढ़ना है।
ये आपको लगता है, ये आपको लगता है सर, यही तो दिक्कत है, यही तो दिक्कत है।
अरे भाई नहीं है आपके अंदर क्षमता, मेरे अंदर क्षमता है। नहीं मेरे अंदर क्षमता है। पूरे एक घंटे में आप विपक्ष के एक नेता का फोटो नहीं दिखा सकते।
2014 के आंकड़ों को आप नहीं मानेंगे साहब। तुलना अगर होती है, तुलना अगर होती है तो तुलना पिछले आंकड़ों और ताजा अनुमान पर होती है।
अरे भाई आंकड़ों की बात क्या माने आपका, क्या दिखा रहे हैं आप लोग ये उत्तर प्रदेश की?
तुलना का अर्थ ये होता है, आपको तुलना नहीं करनी है, आपको बात नहीं।
अरे भाई उत्तर प्रदेश की बात आप कर रहे हैं रोहित जी, आप किसी एक उत्तर प्रदेश के विपक्षी के नेता का फोटो नहीं दिखा सकते, अखिलेश यादव का फोटो नहीं दिखा सकते आप लोग, गजब है भाई।
सर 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 किसकी फोटो लगाएं बताइए, बताइए। अच्छा क्यों, किस बात पे? तो एक काम करिए सर, नहीं नहीं आप ही तय करेंगे किसकी फोटो लगेगी सर।
नहीं मोदी जी क्या है वहां से? अरे भाई जब उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं तो क्या एक विपक्षी नेता का फोटो की जगह नहीं देंगे आप?
स्टोरी का एंगल तय करता है फोटो किसकी लगेगी।
नहीं, आप ही तय करेंगे। मैं तो कह रहा हूं कि आप एक मोदी नामा और ले लीजिए, माला लेकर बैठ जाइए, और 400 पार 50 बार आपने बोला एक घंटे के अंदर।
सर बिल्कुल कोई बात
आप लोग रोना बंद कीजिए।
थोड़ा सा उनको देखिए आलोक जी,
जी जी
ये इलेक्टोरल बॉन्ड जैसा ही घपला है हिंदुस्तान के मीडिया का।
हमारा काम बीपी आलोक जी, हमारा काम बीपी और शुगर की तरह से रोज बीपी चेक करना और रोज शुगर लेवल चेक करके बताना है।
एक घंटे में विपक्ष का एक फोटो नहीं दिखा सकते विपक्ष के नेता का।
आलोक जी, मुझे
गजब है भाई।
केवल एक मिनट बोलने का अवसर दीजिए आप
आप बोलिए यशवंत जी, मुझे भी बोलना है क्योंकि
नहीं नहीं, आप बताइए ना यशवंत जी।
मुझे जी।
और ऊपर से एंकर हंस रहे हैं, एंकर ऊपर से बैठकर।
सर बात ही हंसने वाली है, इसीलिए हंस रहे हैं।
क्या विपक्ष की इतनी भी भूमिका नहीं है इस
आलोक जी,
देखिए sir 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 Alok Sharma ji सुनिए, आलोक जी आलोक जी आलोक जी देखिए,
देश में कि एक फोटो? अरे देश हंस रहा होगा एबीपी न्यूज पर
आलोक जी,
अरे सर अब हम क्या करें, सुनिए सुनिए आलोक जी, अगर किसी सर्वे में भारतीय जनता पार्टी को बढ़त मिल रही है, उत्तर प्रदेश में 74 सीट मिल रही है, तो साहब हम करेंगे।
आपका राग, देश हंस रहा होगा, एक घंटे से मोदी नामा पढ़ रहे हैं। अरे सर्वे कैसे होते हैं पूरा देश नहीं जानता क्या?
अच्छा आलोक जी,
अगर उत्तर प्रदेश में कांग्रेस को प्रत्याशी नहीं मिल रहे हैं तो हम यही सवाल पूछेंगे कि कौन है आपके प्रत्याशी।
गजब है भाई। अरे भाई 80 के 80 दे दीजिए आप अपने सर्वे में, कौन मना कर रहा है?
समाजवादी पार्टी के अगर वहां पर बड़ी सहयोगी तो सपा से सवाल करेंगे, लेकिन आपको गुस्सा करना है, सड़क पर विपक्ष नहीं दिखेगा तो साहब ये भी हमारी गलती है सर।
कौन मना कर रहा है आपको? पूरे के पूरे सीटें 543 के 543 सर्वे में चलाइए और मोदी जी को दे दीजिए। गजब है भाई, पूरे एक घंटे में विपक्ष का एक फोटो नहीं लगाएंगे
गजब सर, ये तो सर मुझे लग रहा है कि
नहीं
आप लोग,
नतीजे जिस दिन आएंगे
नहीं नहीं नहीं,
किसी
आलोक जी उस दिन
मुझे लगता है
एक नेता का फोटो नहीं लगाएंगे।
हम आपके घर ही आ जाएंगे।
फिर
सबसे ज्यादा आप बोले, अब सर मैं क्या करूं बताइए, सर्वे के आंकड़े में अगर 74 सीट बीजेपी जीत रही है तो हम यही बताएंगे, क्या करें बताइए।
नहीं, आप क्या दिखा रहे हैं भाई रोहित जी, आप क्या चला रहे हैं? आप ये विपक्ष को खत्म कर दो इस देश के अंदर।
200 366 सीट अगर एनडीए जीत रहा है तो हमें यही दिखाना पड़ेगा।
सही बात है।
नहीं नहीं नहीं, आप आलोक शर्मा जी, आप विपक्ष के नेता नहीं है क्या?
रोहित जी आपकी अपनी लैंग्वेज देखिए कि एनडीए जीत रहा है, आपकी लैंग्वेज है भाई।
आप टेलीविजन स्क्रीन पर बैठे हैं, 40 मिनट से आप टेलीविजन स्क्रीन पर बैठे हैं लगातार, आपकी फोटो नहीं, आप लाइव दिख रहा है, पूरा देश आपको लाइव देख रहा है।
पिछले एक घंटे में कम से कम 25 से 30 बार आपने 400 पार बोला है,
आप कह रहे हैं ना कि आपका सिंबल पीछे लगा है, आप सामने बैठे हैं, आप कह रहे फोटो नहीं लगी, फोटो नहीं लगी।
400 पार आपने कम से कम 25 से 30 बार बोला है।
सब बताइए कौन सी फोटो लगा दें?
मैं दो तीन बात यहाँ पर कहना चाहूंगी। आलोक शर्मा जी ने बहुत बड़ी बड़ी बातें कर दी हमारे नेता के लिए, बहुत गुस्सा हुए, आपके साथ भी बहसबाजी करी कि क्यों नरेंद्र मोदी जी की तस्वीर लगातार आप दिखा रहे हैं, विपक्ष की तस्वीरें क्यों नहीं दिखा रहे हैं। दिखानी चाहिए ना आपको, बिल्कुल दिखानी चाहिए। स्टालिन की तस्वीर लगाइए, जिनके बेटे ने कहा था कि जो सनातनी है वो वायरस है, कोरोना वायरस है, HIV virus है, उनकी तस्वीर लगानी चाहिए थी ना। अखिलेश यादव जी की लगानी चाहिए थी, जिन्होंने राम मंदिर जाने से मना कर दिया था। राहुल गांधी जी की लगा देते, जिस प्रकार से उन्होंने भगवान राम का अपमान किया था। कुछ नहीं तो केजरीवाल की ही लगा देते, जो शराब घोटाले में जिनके नेता जेल में बंद है और खुद उनके पास बार बार ईडी का सम्मन जा रहा है, लगाते ना इनकी तस्वीरें, पूरे भारतवर्ष को पता तो चलता है कि ये अलायंस है क्या।
बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ।
वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक कीजिए, comment कीजिए और जैसे भी चुनाव के बाद में इन लोगों का क्या हाल होने वाला है आप comment सेक्शन में ज़रूर बताइए। हम आपसे जल्द मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।